हिंदी लोग कता बहु की चत्राई बिरन बाई मालवा गुजरात में जगह है वहां की यहर लोग कता है एक गाउ में साथ भाई बहन रहते थी छे भाई और साथ में बहन, बहन का नाम था बिरन बाई अब उसके माबाप तीर्थी आक्राप पर जाने लगे तो मा ने भोजाईयों को बुला कर कहा तुम मेरी लाडली बिरन बाई को सुक से रखना इसे बहुत आराम देना और कोई काम भी मत करवाना भोजाईयां कहने लगी सासो जी हम तो आपके सामने जो कुछ कहना हो कह देते हैं पर आपके जाने के बाद हम कुछ भी नहीं कहती धन गड़ी धन भाग हमारे जो हमारे एक ही ननद है दस पास तो नहीं है और वह भी तो अपने भाईयों से भी अधिक लार से रही है मा बाप्तिर्थ पर चले गए इधर सब भाई अपने अपने काम से बाहर जाते मिलकर पिली मिट्टी खोद लाते हैं ननद बहुत उत्साहिती बुले हाँ भवी चलो जल्दी से ले आए सब की सब पिली मिट्टी लेने के लिए गई भोजाईयां खोदती तो पिली मिट्टी निकलती और ननद खोदती तो मोती निकलते बोजाईयों ने पिली मिटी की टोकरी भरी और ननदने मोतियों की बोजाईयों ने देखा तो जल गई मन ही मन में कहने लगी रांड नह जाने क्या जादू जानती है घर पर भी नह जाने क्या जादू टोना करेगी फिर वे कहने लगी बाई तुम यहीं खड़ी रहो तुमसे यह टोकडी नहीं उठेगी यह बहुत भारी है हम अपनी टोकडी रख कर तुम्हारी टोकडी लेने आते हैं फिर तुम्हारी ले चलेंगी वे जाने लगी बिरन भाई बोली, नहीं भावी, मैं भी चलती हूँ, उठा लूँगी से तो मैं, नहीं भाई जी, तुम इतना बोज नहीं उठा पाओगी, क्योंकि तुमने कभी बोज उठायाई ही नहीं है, तुमें कहीं कुछ हो गया, तो तुमारे भाई हमें खा जाएंगे, तुम तो लिए यहां खड़ी रहो, हम अभी जाती हैं और जाकर अभी वापस आ जाती हैं, ननत बिचारी खड़ी रही, खड़ी खड़ी, बोजाईयों की बाट जोरने लगी, बोजाईयां अब आती हैं, पर भावियों के मन में तो कपट था, वह बिचारी क्या जाने, बैठे पर वे वापस नहीं आई, साज हो गई, उसी समय वहां से साधू की एक टोली निकली, बिरन बाई ने साधू से कहा, महराज मेरी टोकरी उठवा दो, साधू ने देखा लड़की अकेली है, कहा, बच्चा, तू अकेली यहां क्यों है, बिरन बाई ने सब हाल कह जुनाया, म वहां तो सब साधूगी थे, कई दिन हो गए, साधू ने उसे कहीं नहीं जाने दिया, धीरे धीरे वह उसे छोटे छोटे गाव में बिख्षा मांगने भीजने लगा, अब वह सब घर जान गए, साधू ने उसे उस गाव में जाने के लिए मना कर दिया था, जहां कि वह र उसने कहा उधर तुझे कोई पकड़ लेगा और उस गाउं में तुझे भीग भी भी नहीं मिलेगी डर के मारे बुचारी उधर नहीं जाती थी एक दिन वह सादूप बिमार हो गया विरनबाई को कुछ याद नहीं रहा और भूल से वह उसी गाउं की गली में चली गई जहा मा की वह रहने वाली थी उसकी एक भुजाई द्वार पर खड़ी थी बिरनबाई जाकर गाने लगी साथ भाई की एक बिरनबाई मुतीडा खोद ते जोगी ते पकड़ी माई माई भिक्या दे साथ भाईयों की एक बिरनबाई थी उससे मिट्टी खोदते हुए जोगी ने पकड़ लिया हे माई भिक्षा दे भाबियों ने उसे देखा तो ललकार कर भगा दिया वह सब भाईयों के घर होती हुई आखे छोटे भाई के द्वार पर पहुँची वहां भी उसने यही गीत गाया गीत सुनकर उसकी माँ उसके सामने आ गई कहने लगी बाई तु क्या गीत गाती थी एक बार फिर से तो गा उसने फिर से गा दिया मा के आखों में आसों की धार बहने लगी बिरण की आखें भी डब डबाई मा सोच रही थी कि ऐसी ही मेरी बिरण बाई थी जो साथ भाईयों की एक बहन थी वह पिली मिट्टी खुद ते समय खान में दब कर मर गई क्योंकि भोजाईयों ने उसकी मा को आकर यही बताया था कि वह खान में दब कर मर गई है मा कहने लगी बाई तु रोज आया कर मैं तुझे अपनी बेटी समझ कर खूब चीजे दिया करूँगी पूब खाना दिया करूँगी अब बिरन बाई को अपनी सब बात याद आ गई उसने सारा हाल कहा तो मा बेटी की याद ताजा हो गई वह दोनों मिलकर खूब रोही इस प्रकार बिरन बाई फिर से अपने घर आ गई थी अब माबाप ने उसका ब्याहा करने का विचार किया उधर जब सादू को मालूम हुआ कि बिरन बाई अपने घर चली गई है तो वह अच्छा होने पर वहां आया और उस समय बिरन बाई की सगाई हो रही थी सादू बोला सगाई तो करो पर चेली तो मेरी है उसका ब्याहा हुआ तो सादू आकर फिर से कहने लगा ब्याहा तो करो पर चेली तो मेरी ही है ब्याहा हुआ और बिरन बाई अपने ससुराल जाने लगी सादू फिर से आया और कहने लगा लाडो तो ले जाओ पर चेली तो मेरी है इस तरह सादू बिरन बाई के पीछे पड़ गया बारात घर पहुँची तो वहां भी सादू आकर कहने लगा बारात तो आई पर चेली तो मेरी है जब इस प्रकार बूल बूल कर वह सादू हर एक जगा पर बिरन बाई को छेड़ने लगा सगाई में, शादी में, बारात में तो बिरन बाई घबराने लगी और वह घबराई उसने कहा ओ प्रितम, ओ सास जी मुझे साथ ताले में बंद करो नहीं तो यह सादू मुझे पकड़ कर ले जाएगा बिरन बाई को सस्राल वालने साथ तालों में बंद कर दिया और एक बंद करके एक संदूप में सुला दिया अंधेरी रात थी रात को खड़का हुआ बिरनबाई जागी उसने कहा पहला ताला तूटा सास जी जागो दूसरा ताला तूटा ससूर जी जागो, तीसरा ताला तूटा जेट्स जी जागो, चोथा ताला तूटा जेठानी जी जागो, पांचवां ताला तूटा देवर जी जागो, छटा ताला तूटा देवरानी जी जागो, सात्वां ताला तूटा प्रियतम जी जागो इस तरह बिरन बाई ने सभी को एक एक करके जगा दिया और उसी समय साधू वहां से चला गया और बिरन बाई बज गई और अब वह सस्राल में बहुत आराम से राजी खुशी रहने लगी वह अपनी मा के पास भी आती लेकिन जो भाबियों ने उसके साथ किया वह वह भूल नहीं पाई आशा करते हूं आपको यह लोग कथा पसंद आई होगी यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन भी प्रेस करतें आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद लोग कथाओं से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है और यह सभी की मुह पर होती है